Hello everyone and welcome to Government Private Job Alerts. So आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे IBPS PO main score card के बारे में। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो ibps.in ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है और आप यहाँ पे देख सकते हो आपके IBPS के स्कोर कार्ड्स आ चुके हैं। जिन भी स्टूडेंट्स का क्वालिफाई नहीं किया है उनके स्कोर कार्ड्स आ गए हैं और जिनका क्वालिफाई हो गया है उनके अभी स्कोर कार्ड्स नहीं आए हैं। तो देखिए काफ़ी पैनिक तो यही था स्टूडेंट्स में कि हमारा नहीं आया है, किसी एक्स पर्सन का आ गया है। तो देखिए जिनका क्वालिफाई हो गया था उनका अभी नहीं आया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये आपकी ibps.in official website है। यहाँ पे देखिए click here to view your online main for CRPPO and your 16 to 22। तो ये आप यहाँ से अपना scorecard देख सकते हो। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद आप यहाँ पे रीडायरेक्ट कर दिए जाओगे और click here to view your online score card यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली जो इनकी वेबसाइट है उस पर आप डायरेक्टली ओपन हो जाओगे और वहाँ पे अपना आप रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड डाल के अपना scorecard दे सकते हो। तो उसके बाद अब हम बात करते हैं जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके बारे में हम बात करेंगे, आपकी क्या क्या कट ऑफ्स रही हैं, जनरल कैटेगरी कितनी कट ऑफ रही है और देखिए कितना डिफरेंस था जनरल में, ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी में और आपकी बाकी जो रिजर्व categories हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर न्यू हो या आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी जो भी नोटिफिकेशन हो वो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच सके। उसके साथ साथ देखिए जिनका भी IBPS PO mains का result आ गया है, जो उनका भी क्वालिफाई हो गया है, हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और अपने इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कीजिए अच्छे से। आपका 26 को इंटरव्यू है तो उसके लिए आपके पास अभी भी प्लेंटी ऑफ टाइम है, आप ज़्यादा से ज़्यादा देख सकते हो थोड़ा थोड़ा, क्योंकि देखिए जो आपका नॉलेज टेस्ट था वो हो चुका है, अब सिर्फ आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होने वाला है, तो उसमें I guess आप लोग अच्छा ही करोगे। और हमसे अगर कोई गाइडेंस चाहिए तो you are most welcome, आप हमें कमेंट सेक्शन में भी जुड़ सकते हो और उसके साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल्स पे भी जुड़ सकते हो, जिनका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं आपके क्या क्या कट ऑफ्स रही हैं आपकी। पहले हम टोटल कट ऑफ्स के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ्स के बारे में बात करेंगे कि कौन से सब्जेक्ट में किस कैटेगरी को कितने नंबर चाहिए थे। और आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप कौन से सब्जेक्ट में रह गए थे और कितने नंबर से रह गए थे। ओके, तो देखिए जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो IBPS PO mains cut off के बारे में बात करेंगे, हम scorecard के बारे में बात करेंगे फाइनली। तो देखिए इसमें क्या क्या आपका scorecard था, 225 नंबर का आपका पेपर था और देखिए शेड्यूल कास्ट के लिए 65.5 आपकी कट ऑफ गई है, एसटी के लिए 57.75 कट ऑफ गई है। इनका जो बाइफर्केशन होगा, जो आपकी कट ऑफ्स होंगी अलग अलग वो भी हम आपको दिखाएँगे। पहले हम आपको टोटल कट ऑफ दिखा रहे हैं 225 नंबर में से। उसके बाद ओबीसी का देखिए 75.75 काफ़ी अच्छा नंबर है 75.75। उसके बाद ईडब्ल्यूएस देखिए 77.25 आपका ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ गई थी टोटल। जनरल की कट ऑफ आपकी 80.75 गई थी और H I that is hearing impaired की आपकी कट ऑफ गई थी 42.50। उसके बाद ओसी की आपकी कट ऑफ गई थी 62.5 और वीआई की आपकी कट ऑफ गई थी 77.75। उसके बाद देखिए आपकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी की कट ऑफ गई थी 46। तो देखिए ये आपकी टोटल कट ऑफ्स हैं। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपके कितनी टोटल स्कोर था और आप कितने मार्जिन से रह गए हो। आप अपनी कैटेगरी बताइएगा और आपके कितने मार्क्स हैं। उसके बाद अब हम बात करते हैं आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग कितने आपके मैक्सिमम मार्क्स थे और कितने आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ्स थी। तो देखिए रीजनिंग और कंप्यूटर एप्टीट्यूड के लिए 60 नंबर थे, आ, ये तो आपको पता ही होगा। इसमें देखिए cut off S C S T O B C P W D के लिए साढ़े चार नंबर थी और जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए सेम थी 7.25। उसके बाद देखिए जनरल इकोनॉमी बैंकिंग और अवेयरनेस, इनके लिए बैंकिंग अवेयरनेस जो थी आपकी, इसकी आपकी एस सी एस टी के लिए 1.75 कट ऑफ गई थी और आपकी ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए 3.75 कट ऑफ गई थी। उसके बाद देखिए जो बीए का आपका एग्जाम था थोड़ा सा डिफिकल्ट था, इसीलिए आपकी कट ऑफ काफ़ी कम गई है। उसके बाद हम बात करेंगे इंग्लिश की, तो इंग्लिश में देखिए आपका जो कट ऑफ थी वो 10 नंबर गई है आपकी S C S T O B C P W D के लिए और 13.25 आपकी कट ऑफ गई है ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए। उसके बाद देखिए डीए और डीआई की बात करते हैं, डेटा एनालिसिस और आपकी इंटरप्रिटेशन, ये भी आपकी 10 नंबर गई थी एस सी एस टी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए गई थी आपकी 9.25। तो देखिए इस वीडियो में हमने आपको इंडिविजुअल कट ऑफ्स के बारे में बताया है और आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ्स के बारे में बताया है और आपके टोटल कट ऑफ्स के बारे में बताया है। तो इन कट ऑफ्स को लेकर आपकी क्या राय है हम जरूर जानना चाहेंगे, जरूर सुनना चाहेंगे। आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा और उसके साथ साथ आपकी जो भी कैटेगरी थी, जो भी स्कोर था, आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए और अपने व्यूज़ बताइए इन कट ऑफ्स के ऊपर। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये हमने डिटेल में एनालिसिस किया है क्या आपकी कट ऑफ थी और उसके बाद देखिए जो आपका इंग्लिश का पेपर था उसमें भी देख लीजिए, जिसमें कि आपकी लेटर और एसे था, उसमें आपका जो टोटल मार्क्स थे वो आपके 25 थे और जो आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ थी वो गई थी आपकी 8.75 और जनरल और ईडब्ल्यूएस की गई थी 10 मार्क्स। तो आप देख लीजिए ये आपके टोटल कट ऑफ्स हैं और आप देखिए कितनी आपकी कट ऑफ हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेन जो आपकी थी जनरल की थी 80.75 और ईडब्ल्यूएस की 77.25 और ओबीसी की 75.75। तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितनी आपकी कट ऑफ गई है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और आपने अब अगर अभी तक अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है मेंस के, मेंस का रिजल्ट के बाद, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपके एडमिट कार्ड्स आ चुके हैं इंटरव्यू के लिए और अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। ये आपके लिए गोल्डन चांस है और काफ़ी अच्छे से इंटरव्यू दिएगा। और अगर कोई आपको गाइडेंस चाहिए या कोई हेल्प चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए एंड ऑल द बेस्ट.